नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आपके साथ मैं हूं ममता तिवारी। शुरुआत इस बुलेटिन की करते हैं। बड़ी और अहम खबर इस वक्त जयपुर से निकलकर सामने आ रही है। भावी सीएम bhajanlal sharma से जुड़ी बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं। सुरक्षा कारणों के चलते मुख्यमंत्री को किया गया शिफ्ट। जवाहर सर्किल स्थित निजी आवास से गेस्ट हाउस में शिफ्ट किया गया है। सहकार मार्ग स्थित सरकारी गेस्ट हाउस में परिवार को शिफ्ट किया गया है। मुख्यमंत्री आवास में अब जब तक शिफ्ट नहीं होते bhajanlal sharma, तब तक इस गेस्ट हाउस में ही वो रहेंगे। तो फिलहाल आपको बता दें, सुरक्षा कारणों के चलते ये फैसला लिया गया है, क्योंकि मुख्यमंत्री भावी मुख्यमंत्री हैं और ऐसे में अगर किसी भी प्रकार की सुरक्षा में चूक होती है तो बड़ी एक लापरवाही हो सकती है, क्योंकि नया नया पदभार उन्हें मिला हुआ है और ऐसे में किसी भी तरीके की सुरक्षा कारणों में चूक ना हो, किसी भी तरीके से भावी मुख्यमंत्री को कहीं से भी कोई भी बड़ा घटनाक्रम ना हो सके, इसके लिए सुरक्षा कारणों के चलते bhajanlal sharma को शिफ्ट किया गया है। उनके घर से उन्हें गेस्ट हाउस में शिफ्ट किया गया है। जब तक उन्हें सरकारी बंगला नहीं आवंटित हो जाता है जहां पर मुख्यमंत्री रहते हैं, सीएम आवास जब तक उन्हें नहीं मिलता है तब तक वो अपने परिवार के साथ इस गेस्ट हाउस में रहेंगे और वो अपने घर पर नहीं रह सकते हैं। संवाददाता रोशन इस वक्त हमारे साथ है। रोशन, देखिए जानकारी सामने आ रही है कि bhajanlal sharma को शिफ्ट किया गया, उनके परिवार को शिफ्ट किया गया, वो अपने घर पर नहीं रखे, गेस्ट हाउस में उन्हें शिफ्ट किया गया है।
जी बिल्कुल, देखिए ममता, अभी कहा जा सकता है कि ये जो सहकार मार्ग के ऊपर RVPNL का जो गेस्ट हाउस है उसे अस्थायी रूप से मुख्यमंत्री निवास यहाँ पर बनाया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि भारी जो पुलिस जो जाब्ता है वो तैनात किया गया है। देखिए उनका जो जवाहर सर्किल स्थित जो उनका निजी निवास था, जो फ्लैट था, वहां पर सुरक्षा कारणों के चलते हुए उन्हें देर रात यहां पर शिफ्ट किया गया है। जिस तरीके से रात करीब 11 बजे bhajanlal sharma अपने वहां पर आवास पर पहुंचे थे और हजारों की संख्या में वहां पर जो लोग उनके चाहने वाले कार्यकर्ता वहां पर पहुंचे थे। कहीं ना कहीं पुलिस के लिए सिरदर्दी बन गया था कि इतने लोगों को किस तरीके से रोका जाए। देखिए पुलिस प्रशासन के लिए ये बड़ी जिम्मेदारी है कि वो मुख्यमंत्री की जो सुरक्षा है वो सुनिश्चित करे। ऐसे में पुलिस प्रशासन के लिए जिम्मेदारी यहाँ पर बनती है। आप देखिए पुलिस के आला अधिकारी यहाँ पर मौजूद है, जिला कलेक्टर प्रकाश राजपुरोहित खुद यहाँ पर पहुंचे हैं। आप यहाँ पर देखिए तमाम जो सुरक्षा व्यवस्थाएं हैं उनका यहाँ पर जायजा लेते हुए यहाँ पर अंदर दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर ये टेंट यहाँ पर लगाया जा रहा है। यहाँ पर जो मिलने वालों का जो सिलसिला है वो आप देख सकते हैं सुबह से यहाँ पर शुरू हो गया। यहाँ पर लोग यहाँ पर पहुंचना यहाँ पर शुरू हो गए। हर कोई bhajanlal sharma से मिलना चाहता है, मुलाकात करना चाहता है। जो मुलाकात का सिलसिला है सुबह 7 बजे से शुरू हो गया है। आप लोग यहाँ पर पहुंच रहे हैं। क्या कुछ जो तमाम तरीके की यहाँ पर जो तैयारियां हैं वो यहाँ पर कर ली गई है। मैं बताना चाहूंगा ममता, कुछ ही देर में यहाँ पर जो मुख्यमंत्री bhajanlal sharma है वो सांगानेर स्थित जो सांगा बाबा के जो मंदिर में वहां पर पहुंचेंगे, वहां पर दर्शन करेंगे। कुछ ही मिनटों में यहाँ से निकलने वाले हैं। इसके बाद में सीधा वो दर्शन करने के बाद में बीजेपी जो मुख्यालय है वहां पर पहुंचेंगे। करीब 10:30 बजे से लेकर 12:30 बजे के बीच बीजेपी मुख्यालय में तमाम कार्यकर्ता हैं, जो नेता हैं, उनसे मुलाकात करेंगे, आगे की जो कार्य योजना उसके ऊपर विचार करेंगे। आप लोग कहाँ से आए हैं?
जी सर, मैं भरतपुर से आया हूं और भजन लाल जी जिनको पार्टी ने शीर्ष नेतृत्व ने जो मौका प्रदान किया है उसके लिए प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का और अमित शाह जी का बहुत बहुत धन्यवाद, जो एक छोटे से कार्यकर्ता को मुख्यमंत्री पद के लिए बहुत बहुत आगे बढ़ाया।
देखिए, उनके गांव से वहां से जो पहुंचने का जो सिलसिला है लोगों का वो जारी है। कह सकते हैं कि जो भरतपुर है, नदबई है, वहां से जो लोग पहुंच रहे हैं बड़ी संख्या में। जी ममता, यहाँ पर जो लोगों का जो पहुंचने का जो सिलसिला है वो देखने को मिल सकता है। आप कहाँ से पधारे हैं? आप
हम भरतपुर से आए, नगर विधानसभा से।
क्या रिश्ता है आपका भजन लाल जी के साथ?
हमारा रिश्ता लोकल है और पहले से ही मैं भी बीजेपी में महामंत्री हूँ जनउत्थान मंडल का। साहब भी प्रदेश के बीजेपी के ओहदे पे थे, तो तब से हमारा मेलजोल।
आपके साथी जो आपके बीच में रहते थे, आज वो प्रदेश के मुखिया बन गए, मुख्यमंत्री बन गए।
ये बड़ी खुशी की बात है और माननीय नरेंद्र मोदी जी की ये बहुत बड़ी सौगात है। एक मामूली कार्यकर्ता को इस तरह से।
देखिए, मैं यहाँ पर बताना चाहूंगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो लोगों का जो पहुंचने का जो सिलसिला है वो यहाँ पर लगातार यहाँ पर जारी है। लोग यहाँ पर पहुंच रहे हैं। आप देख सकते हैं इन तस्वीरों के अंदर कि जिस तरीके से यहाँ पर जो पुलिस जो सुरक्षा व्यवस्था यहाँ पर चाक चौबंद यहाँ पर की गई है। यहाँ पर जो जिला कलेक्टर खुद यहाँ पर मौजूद है। आप कहाँ से आप आए हैं? आप मुलाकात हो पाई आपकी?
बिल्कुल हो जाएगी। अभी मैं सांगानेर से आया हूँ और अभी घर से निकले हैं तो मुलाकात हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं।
क्या कुछ आज का कार्यक्रम रहने वाला है? बताया जा रहा है कि सांगा बाबा के दर्शन करेंगे।
बिल्कुल, देवभूमि के दर्शन करने चाहिए और सांगा बाबा की तो पूरे सांगानेर पे जो मेहर रही है तो निश्चित ही रूप से सांगा बाबा के दर्शन करने जा रहे हैं, ऐसा मालूम हुआ है।
बिल्कुल देखिए ममता, लोगों में उत्साह है, कार्यकर्ताओं में भारी जो उत्साह है वो देखने को यहाँ पर मिल सकता है। लोगों को जो पहुंचने का जो सिलसिला है वो जारी हो चुका है। आज पहला दिन है, कुछ ही देर में यहाँ से मुख्यमंत्री bhajanlal sharma बाहर निकलेंगे। यहाँ से तमाम जो तैयारियां हैं वो पूरी कर ली गई है।
रोशन, पूरा परिवार यहीं पर शिफ्ट कर दिया गया है bhajanlal sharma का।
कारगेट पूरी तरीके से। जी बिल्कुल, देखिए देर रात्रि करीब 3:30 बजे bhajanlal sharma को जो परिवार को इस गेस्ट हाउस में यहाँ पर शिफ्ट किया गया है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि अस्थायी रूप से मुख्यमंत्री निवास इसे यहाँ पर बनाया गया है। सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद कर दी गई है। देखिए, उसका मुख्य कारण ये था कि जो खुद मुख्यमंत्री bhajanlal sharma जिस सोसाइटी में रहते हैं वहां के लोगों को परेशान नहीं करना चाहते हैं। उन्होंने पुलिस प्रशासन से इस बारे में आग्रह किया कि इस तरीके की मेरी वजह से यहाँ पर जो रहने वाले जो लोग हैं उन्हें किसी भी तरीके की परेशानी नहीं हो। ऐसे में आनन फानन में जो गेस्ट हाउस है, सरकारी गेस्ट हाउस आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसे तैयार किया गया है अस्थायी रूप से मुख्यमंत्री निवास के तौर के ऊपर। जब तक उन्हें मुख्यमंत्री निवास नहीं मिल पाता, नहीं अलॉट हो पाता, जब तक जो पूरा परिवार है वो यहाँ पर रहेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो प्रोटोकॉल के तहत यहाँ पर जो तमाम तरीके की जो सुरक्षा व्यवस्था है वो यहाँ पर सुनिश्चित यहाँ पर की जा रही है। आप यहाँ पर तस्वीरों के अंदर मैं बताना चाहूंगा मेरे सहयोगी अविनाश से कि यहाँ पर एक अस्थायी रूप से टेंट लगाया जा रहा है, पंडाल यहाँ पर लगाया जा रहा है, जो यहाँ पर जो आने वाले लोग हैं उनसे मुलाकात कर सके। इस तरीके की यहाँ पर जो व्यवस्था की यहाँ पर की जा रही है, आप तस्वीरों के अंदर देख सकते हैं यहाँ पर। ममता।
बिल्कुल रोशन, हम देख रहे हैं कि तैयारियां पूरी की जा रही है। आज का कार्यक्रम क्या रहने वाला है भावी मुख्यमंत्री bhajanlal sharma का? पहले मंदिर दर्शन आप बता रहे हैं, उसके बाद लोगों से भी मुलाकात करेंगे, पार्टी मुख्यालय में करेंगे, यहीं पर मुलाकात का कार्यक्रम है?
जी बिल्कुल, देखिए ममता, मैं सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि bhajanlal sharma यहां से सीधे देवदर्शन के लिए निकलेंगे और बताया जा रहा है कि सांगानेर स्थित जो सांगा बाबा का मंदिर है वहां पर वो दर्शन करेंगे। इसके अलावा हनुमान जी का एक मंदिर वहां पर बताया जा रहा है, वहां पर bhajanlal sharma अपना जो मत्था है वो टेकेंगे। उसके बाद में सीधे वो बीजेपी जो प्रदेश मुख्यालय है उसके लिए जाएंगे। करीब 10:30 बजे बीजेपी जो मुख्यालय है वहां पर पहुंचने का ये जो कार्यक्रम है और उसके बाद में करीब 12:30 बजे तक वो लोगों से मुलाकात करेंगे। उसके बाद में बताया ये जा रहा है कि वो वापस पुनः यहाँ पर ये जो निवास है यहाँ पर आएंगे। ममता।
ठीक है रोशन, आप लोगों से बात करिए, कितनी खुशी है क्योंकि हम देख रहे हैं कि एक कार्यकर्ता को मुख्यमंत्री का पद देना ये लोगों के मुंह से निकल रहा है और वो लगातार उत्साहित भी है, क्योंकि ऐसे में लोगों को उम्मीद भी है कि हाँ, अगर उनको मौका मिल सकता है तो आने वाले समय में हमको भी मौका मिल सकता है, अगर हम पार्टी के लिए जी जान से काम करें, जनता के लिए जी जान से काम करें।
बिल्कुल ठीक ममता, आपने कहा है कि जो bhajanlal sharma का नाम जब जैसे ही आया तो कहा जा सकता है कि पूरा सरप्राइजिंग ये जो एक ऐसा नाम था कि जिस तरीके से जो कयास चल रहे थे, जो चर्चाएं थी, उन तमाम चर्चाओं के ऊपर विराम लगाया बीजेपी कहा जा सकता है कि आला कमान ने। आप लोगों ने सोचा था कि जो bhajanlal sharma आपके बीच में एक जो कार्यकर्ता हैं, जो विधायक की जो दौड़ के अंदर है, सांगानेर से जो जिन्होंने पहली बार दावेदारी की है, क्या वो मुख्यमंत्री बन पाएंगे?
देखो, ऐसा तो बिल्कुल ही ये जो बने हैं ये मोदी जी की सोच और अमित शाह जी की और जेपी नड्डा जी की एक बहुत ही जो कार्यकर्ता को आगे लाने वाली सोच है उसके अनुरूप हुआ है। और कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि भजनलाल जी को मुख्यमंत्री बनना चाहिए, पर बनने के बाद जो भाजपा कार्यकर्ताओं में और आम जन में एक फील आया है कि राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा और एक कार्यकर्ता को जो मुख्यमंत्री बनाया है उससे बहुत ही लोग, और इससे आपको बता दूं कि अब की बार हम जो लोकसभा में जो सीटों का मायना होगा वो इस जो अपने मुख्यमंत्री बनाए हैं उससे काफी अधिक होगा।
आप बुके लेके आए, किसके लिए लेके आए?
मैं पांडे जी के लिए लेके आया हूँ तो।
पर ये जो बुके हैं, आप मौका मिलेगा किसे देंगे?
हाँ, मैं सीएम साहब को दूंगा।
क्या मुलाकात संभव हो पाएगी?
अब ये तो कैसे पता।
मुख्यमंत्री बन गए, कल तक जो आपके बीच में रहते थे, जो क्या कहेंगे आप, कहाँ से आप पधारे हैं आप?
मैं जिला भरतपुर नगर विधानसभा 71 से सतबीर कसाना। आज इतनी खुशी है कि आज हमारे भरतपुर जिले के एक आम कार्यकर्ता जो संघ से पीछे 30-35 साल से जुड़े हुए हैं, बड़े साधारण कार्यकर्ता जो माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व से और वरिष्ठ नेताओं गण से और अपने प्रदेश के।
देखिए रोशन, सभी में खुशी है कि एक आम कार्यकर्ता मुख्यमंत्री बने हैं, तो साफ तौर पर लोगों के मन में खुशी भी है और उत्साहित भी हैं। बहुत धन्यवाद रोशन आपका तमाम जानकारी देने के लिए, तस्वीरें दिखाने।